जब मैं शुरू शुरू में यहां आई तो शुरू में कहना मैं आते ही तो मैं बहुत परिशान रहती थी क्योंकि अपना घर छूट जाए तो नेचुरल है आदमी परिशान रहेगा लेकिन धीरे-धीरे जैसे मैं बैठी-बैठी अपने आपी बाते करती और रोती भी थी तो मैडम मेरी मुझे आके समझाती बहुत कि देखो डिप्रेशन में आ जाओगी तुम इस तरीके से अगर करोगी तो पागल हो जाओगी कहीं बैठा करो बाहर बैठो अपने आज-पास के लोगों के साथ बात करो और मैडम भी मुझे बहुत ही समझाती वो तो मुझे नहीं कभी मुरी बैन बनी कभी मेरी बेटी बनी लेकिन उन्होंने समझाया मुझे बहुत अच्छी तरीके से और कभी मैडम भी बनी सब तरीके से उन्होंने मुझे समझाया यहां सबी लोग बहुत अच्छे हैं और आपस में अच्छी तरह रहते हैं और देखिए मैं इतना ज़्यादा सब लोगों से मिलती जुलती नहीं हूं लेकिन यह जरूरे के संबान बहुत करते हैं सबी लोग आपस में बहुत अच्छी तरह रहते हैं लोग सब्सक्राइन हैं यहां सब लोग आपस में मिलें के त्योहार मनाते हैं और बाहर को आते के पर जो हäreं मानाने के लिए हम लोगों के पास मतलब दिये वी यह जलवाते हैं और यहां से भी आश्थ्रम से भी जलते हैं मिठाई वे गश्क्राइब बांटते हैं यहां मिठाई भाइफिज file वे बहुत को आते हैं कीर्टन वेगेरा करते हैं सब लोग बैठके मैडम हमारी साथ में बैठके कीर्टन करती है हम आप पास साल से आप अपना जो घरता जहां पर आप बच्पन से आप बहुत पहले समय से रह रही थी वह आपने छोड़ा तो उसका जो यह सफर था उससे आपको एक क्या सीख मिली उससे क्या सीख मिलती बस यह है कि दुनिया में मुझे तो लगता है कि कोई अपना सगा नहीं होता अकेले आए और अकेले ही जाना है वह हमारे पास पास साल पहले आई थी और जब इस्टार्डिंग में आई थी तो बहुत परिशान थी और अकेले-अकेले बैठे-बैठे बात भी करती थी जैसे आजमी डिप्रेशन का शिकार हो जाता है और रोती थी बहुत बच्चों की याद आती थी और हमने दीरे-दी के अच्छे से हो रही है कई बार एक उनके भांजे हैं जो अमेरिका रहते हैं तो उन्होंने मतलब उने यह बोला है कि मैं आपको अच्छे किसी ब्रहदार्शन में रख देता हूं जो से अरकंडिशनर है या नॉडा कोई अच्छा होगा तो उसके लिए बोला है कि हम आर देते हैं लेकिन वो यहां से जाना नहीं चाहती उनका मन यहीं लगता है